हे एवरीवन, आज मैं बनाऊँगी मिक्स वेज सब्ज़ी। तो देखिए, मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी कर लिए हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई लिया है और कढ़ाई में मैंने सरसों तेल डाला है। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने उसमें जीरा और सूखी मिर्च डाला है। इसके चटकने के बाद मैं डाल दूँगी इसमें एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक पकाएँगे, मतलब थोड़ा सा पिंकिश कलर आ जाए तब तक। देखिए ये पिंकिश कलर आ गया है। अब हम डालेंगे इसमें गाजर और आलू, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है कट करके, और फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाएँगे इसको ढक के और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो देखिए गाइस, दो मिनट हो गया है और आलू में अच्छे से क्रंचेस आ गया है, मतलब आलू अच्छे से भुना गया है और गाजर भी। फिर हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट डालूँगी मैं। आप चाहें तो उसका पेस्ट डाल सकते हैं, लेकिन कूट कर डालने से जो सब्ज़ी का टेस्ट आता है ना, वो एक अलग ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। इसको डाल के 20 से 25 सेकंड के लिए हम इसको भून लेंगे। 20 से 25 मिनट हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे ये बीन्स, जो मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप अपने कोई भी मन पसंदीदा सब्जी डाल सकते हैं इसमें। और साथ ही हम डाल देंगे इसमें मटर। मटर डाल के इसको हाई फ्लेम पे ही पकाना है गाइस। इसको अच्छे से मिक्स करके और दो से दो मिनट के लिए इसको ढक के पकाना है हाई फ्लेम पे ही। मीडियम फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करिएगा, नहीं तो सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और देखिए ये अच्छे से दो मिनट हो गया है और भुना गया है सब्जी अच्छे से। फिर हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो देखिए अब मैं डालूँगी इसमें स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। और साथ ही हम डाल देंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और साथ में ये कैप्सिकम और टमाटर भी। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके तीन से चार मिनट के लिए हम पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे, और जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, मतलब तीन से चार मिनट में अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा ये सब्ज़ी।
देखिए गाइस कितना अच्छा कलर और टेस्ट भी उससे भी कोई ज़्यादा अच्छा था। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और धनिया गार्निशिंग कर देंगे ऊपर से। सब्ज़ी बन के रेडी है। आप इसे पूड़ी, रोटी, दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हैं पराठे और बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आए ना तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you.